हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को IMED के chapter-6 के कुछ टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लासेस में मैंने बात किया था। आज का टॉपिक होने वाला है स्कंध नियंत्रण, यानी हम inventory control जिसे कहते हैं, ठीक है, इनके बारे में पूर्ण रूप से डिस्कशन करने वाले हैं। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए, मैं जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, स्कंध नियंत्रण यानी inventory control क्या होता है, इनको देखेंगे डिफिनेशन के माध्यम से। तो डिफिनेशन हमारा क्या कहता है, स्कंध नियंत्रण एक ऐसी वैज्ञानिक विधि है जो बताती है कि उत्पादन की मांग के अनुरूप कितनी मात्रा में आवश्यक सामग्री भंडार में उपलब्ध रखी जाए, जिससे सही समय पर सही मात्रा में सही पदार्थ मितव्ययी ढंग से आपूर्ति की जा सके। मतलब कहने का मतलब है कि अगर हम किसी फैक्ट्री का ले लिया जाए, किसी फैक्ट्री को ले लिया जाए, उस फैक्ट्री में जो उसमें भंडारण कक्ष होते हैं, उसमें कहने का मतलब है हम यह एक ऐसी विधि बोली गई, यह एक ऐसी विधि बोली गई कि जिनकी आवश्यकता अनुसार हम जितने मटेरियल्स तैयार कर चुके या फिर एक हफ्ते में जितने मटेरियल्स तैयार कर सकें उतने ही के अकॉर्डिंग हम मटेरियल्स अपने भंडार कक्ष में रखें, वरना हमें वेस्ट मटेरियल्स नहीं रखना है। मतलब ये ऐसी एक तकनीक होती है कि उन्हीं के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, जितना मटेरियल्स की हमें आवश्यकता होती है उन्हीं के अकॉर्डिंग रखा जाता है। ये क्या कहलाता है आपका, स्कंध नियंत्रण यानी inventory control कहलाता है। कहने का मतलब टॉपिक क्लियर हुआ या फिर नहीं क्लियर हुआ। कहने का मतलब है यहाँ पे यह एक ऐसी वैज्ञानिक विधि है जो उत्पादन के अनुरूप कितनी मात्रा में, मतलब किसी न किसी फैक्ट्री में किसी न किसी चीज़ का निर्माण करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, ठीक है, तभी तो किया जाएगा। तो उनके अकॉर्डिंग जितने मटेरियल्स यूज़ किए जाएंगे केवल उन्हीं को भंडार कक्ष में रखा जाएगा, वरना हमें वेस्ट मटेरियल्स नहीं रखना है, ठीक है। ये ऐसा एक प्रोसेस होता है, इन्हीं के आधारित पर किया जाता है। किसके आधारित पर? स्कंध नियंत्रण यानी inventory control के आधार पर रखा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए, नेक्स्ट हमारा टॉपिक कहता है स्कंध नियंत्रण के उद्देश्य यानी objective of good stock central system control system, sorry यहाँ पे कंट्रोल है, ठीक है, ये कंट्रोल सिस्टम। तो यहाँ पे आप लोग को स्कंध नियंत्रण के उद्देश्य निम्नलिखित प्रकार से हैं। देखेंगे पहला हमारा टॉपिक क्या कहता है कि भंडार में सामान रखने लेने से ले जाने के लिए उचित प्रबंध होना चाहिए। मतलब क्या होता है, जो भंडारण कक्ष में होता है, ठीक है, बड़ा भी होना चाहिए, जिससे जो मटेरियल हमें रखा आने जाने की सुविधा उपलब्ध हो चुकी, ठीक है। नेक्स्ट बात किया जाए, पदार्थों को क्रम उचित मूल्य, उचित समय तथा उचित मात्रा में किया जाए, जिससे विनिर्माण प्रक्रिया में बाधित ना हो और ना ही ओवर स्टॉक के कारण माल या धन में बर्बादी हो। मीन्स कहने का मतलब है इसका उद्देश्य क्यों बनाया गया, जितना हमें फैक्ट्री में उसे आवश्यकता है, ठीक है, एक हफ्ते का ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल्स रखा जाता है तो उतना ही लिमिट के अकॉर्डिंग हम मटेरियल्स को रखें, जिससे हमारा जो वेस्ट मटेरियल्स भी ना ख़राब हो और ना हमारी धन की बर्बादी भी हो। नेक्स्ट बात किया जाए आपका नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए तो यहाँ पे भंडारण के लिए सुरक्षित एवं पर्याप्त स्थल उपलब्ध होना चाहिए। कहने का मतलब है जो आपका भंडारण कक्ष होना चाहिए वो एकदम सही साफ सुथरा होना चाहिए और किसी आसपास ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे कि मटेरियल्स रख दिया गया और रखने के बाद सीरा मतलब सर्दी लग गई या फिर कहने का मतलब जंग लगने स्टार्ट हो गया, तो इस प्रकार से ऐसा भंडार स्थल नहीं होना चाहिए, मतलब उचित व्यवस्था होनी चाहिए। नेक्स्ट बात किया जाए आपका भंडार के लिए योग्य एवं कुशल कर्मचारी पर्याप्त संख्या में होना चाहिए। कहने का मतलब है जो आपकी भंडारण कक्ष होती है, ठीक है, उसमें जो योग्य और कुशल, कितना मटेरियल्स आया कितना मटेरियल्स जा रहा है, तो ये सभी टॉपिक को जानने वाला, कहने का मतलब है पूर्ण रूप से विस्तार करने वाला ऐसा कर्मचारी होना चाहिए। नेक्स्ट बात किया जाए स्कंध सामग्री की पहचान करने के लिए एक स्पष्ट प्रणाली होना चाहिए, जहाँ पे जैसा कि प्रोडक्ट रखा गया है जितना, ठीक है, उन्हीं के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं एक स्पष्ट प्रणाली तैयार कर लेते हैं, जिससे हमारा जो मटेरियल्स होता है उसे ढूंढने में किसी प्रकार की समस्याएं न उत्पन्न हो। नेक्स्ट बात किया जाए ABC विश्लेषण द्वारा पदार्थों का वर्गीकरण करके उनका नियंत्रण सुनिश्चित किया जाना चाहिए। मतलब ABC ऐसा ऐसा एक प्रोसेस है, ठीक है, जिनके आधार पर हम क्या करते हैं सभी जितना मटेरियल्स होता है उन्हीं के अकॉर्डिंग हम रखते रहते हैं। पहले वाला मटेरियल्स अगर आज बना है उनको हम कल बेचेंगे, कल वाला मटेरियल सबसे पहले बेचेंगे, तो इस प्रकार से ABC के माध्यम से बनता है। आगे पढ़ेंगे तो इसके बारे में पूर्ण रूप से जानकारी देंगे। नेक्स्ट बात किया जाए आपका नेक्स्ट हमारा स्कंद नियंत्रण के लाभ कौन कौन से आ जाते हैं, इनके बारे में देखेंगे तो इनके निम्नलिखित लाभ हैं कौन कौन से। पहला देखेंगे तो पहला हमारा टॉपिक आ जाता है उत्पादन के किसी भी स्तर पर पदार्थों की बनती की कमी नहीं होती है। मतलब क्या होता है कि जब हम सारा मटेरियल्स अगर यूज़ रखे रहेंगे पूर्ण रूप से तो क्या होता है, जो प्रोसेस बनाया जाता है मतलब मशीनरी के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसमें जो मटेरियल्स लगेंगे वो हमारी पर्याप्त से ज़्यादा रहेगी, ठीक है, मतलब लिमिट रहेगी, तो उनके अकॉर्डिंग ना हमें उन्हें खोजने की आवश्यकता पड़ती है, डायरेक्टली लेके जाके उठा के लेके चले आएंगे। कहने का मतलब है इसके लाभ आ जाते हैं। नेक्स्ट बात किया जाए उत्पादन कार्यक्रम एवं डिलीवरी की तिथि बनाए रखी जा सकती है। जितना प्रोडक्ट हमारा बना, जितना प्रोडक्ट गया, जितना प्रोडक्ट आया, इनके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं स्कंध नियंत्रण के अंतर्गत सभी चीज़ों का प्रोसेस वाइज क्या करते हैं रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात किया जाए पदार्थों की चोरी, टूट फूट तथा खराब होने से बचाया भी जा सकता है। ये किसके आधार पर, स्कंध नियंत्रण के आधार पर। नेक्स्ट बात किया जाए कंपनी की संपूर्ण दक्षता उत्पादकता को बढ़ावा मिलता है, इनके अकॉर्डिंग स्कंध नियंत्रण के अंतर्गत। नेक्स्ट बात किया जाए आपका नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है सामग्री भंडारण, materials Storing क्या होता है, ठीक है, इनको देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग को डिफिनीशन के माध्यम से, तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है, भंडारण संबंधित विभागों के लिए कच्चे पदार्थ, औजार, अतिरिक्त पुर्जे, दैनिक उपयोग के सामग्री को आदि सही जगह इकट्ठा करके उसे सुरक्षित करना ही सामग्री भंडारण कहलाता है। मतलब जो हमारी तरह तरह की फैक्ट्रियाँ होती हैं उसमें जो टूल लगते हैं, जितने मटेरियल्स लगते हैं, जितने रॉ मटेरियल्स लगते हैं, औजार हो जाते हैं, ठीक है, इन सभी चीज़ों को रखने के लिए एक सुरक्षित स्थान होना चाहिए जिनके आधारित पर हम क्या करते हैं, उस टूल को रखते हैं, मतलब सड़ने गलने से या फिर टूट फूट होने से या फिर जंग लगने से इनको एक सुरक्षित स्थान पर जहां रखा जाता है वो हमारा क्या कहलाता है, आपका सामग्री भंडारण कहलाता है। नेक्स्ट बात करें जाए आपका इसके उद्देश्य किस प्रकार से होते हैं, तो इसके उद्देश्य निम्नलिखित प्रकार हैं। कौन कौन से, तो पहला हमारा डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे, उत्पादन आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु कच्चे पदार्थ, अवयवों, औजार एवं उपकरण, अन्य आवश्यक सामग्रियों को संतुलित प्रवाह बनाए रखना। मतलब जितना भी मटेरियल हमें खरीदा गया, जितना मटेरियल्स बिका, जितना टूल्स आया, ठीक है, जितना टूल्स हमारा तैयार हो गया, इन सभी चीज़ों को क्या किया जाए, एक सुरक्षित स्थान पर रखा जाए जिससे आने जाने में किसी प्रकार की समस्याएं नहीं उत्पन्न होती है, ना उसे खोजने में ना फिर किसी ले जाने आने जाने में। नेक्स्ट बात किया जाए, स्टॉक में रखी सामग्री को आने जाने का उचित तथा अपडेट रिकॉर्ड तैयार करना। मतलब जितना भी रिकॉर्ड होता है, कितना प्रोडक्ट हमारा आया, कितना प्रोडक्ट गया, इन सभी चीज़ों का हम डाटा तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट बात किया जाए आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है, उत्पादन कार्यक्रम को लचीला बनाने में मदद करता है। नेक्स्ट, परिवहन में होने वाली देरी को दूर करना, उचित स्थान उपलब्ध कराना तथा नगों की तुरंत पहचान करना। कहने का मतलब है जब हम किसी मटेरियल्स को सही रूप से सुरक्षित स्थान पर रखे रहेंगे और सारा उसका रिकॉर्ड रहेगा तो उस स्थान पर जाकर हम तुरंत उस मटेरियल्स को उठा सकते हैं, ठीक है। और वहीं पे इधर उधर रख दिया गया तो उस मटेरियल्स को थोड़ी बहुत खोजना पड़ेगा। मतलब ऐसे एक और प्रोसेस इसमें नहीं अपनाए जाते हैं, किसमें, सामग्री नियंत्रण में, ठीक है। यही सब किसके आते हैं, मतलब भंडारण के लाभ आ जाते हैं। I hope guys यहाँ पे आप लोग को दोनों टॉपिक के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी मिली होगी। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।